जहीं दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का फिर से मेरिक नहीं वीडियो में साथी बाबा सभीम रामेतकर नुश्टी लखनाव के तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेट इंफर्मेशन आप लोग के लिए तो जैसे कि दोस्तों आप लोग के पता हुआ कि बाबा सभीम रामेतकर नुश्टी के तरफ से आप लोग का राइस्टर्ड मेरिक लिस्ट को पब्लिस कर दिया गया था उसके बाद दोस्तों आप लोग का 3 जुलाई को आप लोग का final merit list को publish कर दिया गया था तो basically मैं आप लोग को सभी चीज को detail में चेक करके बता दे रहा हूँ तो इसके लिए simply आपको यहाँ से login कर लेना है तभी मैं इसके उपर क्लिक करता हूँ और आप लोग को सभी चीज डिडियल ने बता देता हूँ तो यहाँ पर आप लोग दे सकते हो दोस्तों basically इस वाले merit list में जिन बच्चों का नाम है समझो उनका university में admission आराम से हो जागा और हाँ एक और ध्यान देन वाली बात है किसमें से basically हो सकता है कि किसी course का आप लोग के यहाँ पर अभी तक data नहीं आया होगा तो आप लोग को panic नहीं होना है आप लोग का भी data एक से लेकर के दो दिन में आ जागा या तो फिर आज रात तक अराम से आप लोग का data आ जागा आप लोग यह मा सोचना कि basically दूसरे courses वालों का आ गया है तो मेरा भी तक नहीं आया तो भाई मेरा admission छूट जागा तो ऐसी बात नहीं है देखिए जो आप लोग का admission हो रहा है वो आप लोग के department wise admission हो रहा है जी हाँ दोस्तों जो भी आप लोग का admission हो रहा है वो आपके department wise admission हो रहा है तो यह जो public administration का admission हो रहा है यहाँ पे public administration का department कर रहा है जो इसका course का department है जो इसका faculty का department है वही लोग यहाँ पे अपने courses में admission कर रहा है ठीक दोस्तों सी तरह हो सकता है कि अगर आपके कुर्स माभी ते कोई merit list नहीं आया साथ एने लिकर के आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपका भी एक दूदीन में आ जागा या तो फिर आज रात तक आ जागा तो पैनिक नहीं होना साथ हो सकता है कि आपके डिपार्टमेंट वाले थोड़ी से लेजी हो या तो फिर समय से काम नहीं कर रहे हो तो यह एक बात अलग हो सकती है लेकिन दोस्तों आप लोग को पैनिक नहीं होना है उसमें आप लोग के basically क्या करना है अब दोस्तों मैं आप लोग का yoga को ट्रेंट पोर्टल को लोगिन करके दिखा दे रहा हूँ basically आप लोग को किस तरह से लोगिन करना है simply दोस्तों मैं आप लोग को इस लिंक को अपने description box में प्रभएड करवा दे रहा हूँ यहां पर दिख सकता हूं, प्रक्रेख करके डिरेक्ली लोगिन फॉटल पोर्टल करने बार, वमार में वुमार को बिल्सकाटेन को इसे हो गाए हूं थो हो गया, यहां लोग डिरेक्लिक लियुक्त करके का इसरा कुक्सरेंट पॉर्टल तो थोड़ी से आप लोग को समझने में दिक्कत हो सकती है, बाकि दुस्त आप लोग यहां पे देख सकते हो, जो आप लोग का अडमिशन इस्टेटस दिखा रहा है, यहां पे आप लोग का डोकुमेंट वेरिफाइट दिखा रहा है, मतलब कि जो भी आप लोग का डोकुमेंट था, आप लोग को समिट नहीं करना, इनिवर्शिटी अपना डोकुमेंट NTS ले लिया है, और NTS यहां से अपका सारा डोकुमेंट को वेरिफिकेशन भी कर दिया है, जिहां दोस्तों अभी तक आप लोग यह सुन रहे होंगे कि बि वेरिफैड हो गया, उनका डोकॉमेंट वेरिपीकिशन हो गया अब आपको इसमे कुछ नहीं करना है, फाइलनले दूस्तों इसके बाद आप छलाण जनरेट होगा और चलान बिसिकली आप लोग का 5 जुलाई तक 6 जनरेट हो जागा इसलिए दुस्तों मैं आप लोग को कहा रहा हूँ कि आप लोग अपना मेल को पड़े चेक करते रहेगा और मेल वाला भाई आप लोग का जो स्पैम वाला जो अपसान होता है बैसिकली आप लोग को स्पैम मुला तो जोरू चेक करना है बाकि दोस्तों अपने यहाँ पे इस्टुडेंट पोर्टिल को भी आप लोग चेक कर सकते हो बैसिकली यहाँ पे आप लोग का जो फी पेमेंट करना है का यहाँ पे भी आपसन आ सकता है आप लोग का जो चलांज जनरेट होगा वो आपको mail कर दिया जाएगा तो आप लोग basically कोसिस करना है कि mail को चेक करते रहना और भाई आप लोग अपने student portal को थमिशा चेक करते ही रहना तो यहाँ पर आप लोग के दोस्ते ध्यान देना वाली बात है जैसे कि आप लोग को basically अभी MA public administration में admission लेना है तो basically इसके लिए आपका MA public administration आपका जो counseling की process करवा रही है तो basically दोस्तों जो student कभी मैं यहाँ पर portal खुलकर रखाऊं basically MA public administration का यह student है तो इसका भाई आ चुका है तो finally समझ लोग कि इसका admission हो जाएगा बाकी जोस्तों इसका document verified हो गया अब इसको कुछ नहीं करना है अब इस बंदे को इंतिजार करना है कि कभी इसका challenge generate होगा और finally कभी यह payment करेगा और इसके बाद university का यह accident हो जाएगा तो अगर आपका अभी तक यह link नहीं आया है आप लोग का document verified है already आप लोग का बस अब होगा क्या तो आप लोग का सिर्फ challenge generate होगा और challenge generate होने के बाद finally आप लोग का payment करना university के लिए payment करने के बाद आप लोग university का यह accident हो जाओगे तो बाकी दुस्तों गर इसमें आप लोग का कोई भी और doubt हो तो आप लोग कमेंट करो मैं कोशिज करूँगा उसको detail में कभार करते हो